Hello friends तो आज हम यहाँ बना रहे हैं झटपट से बनने वाले gajar ka halwa. तो यहाँ सबसे पहले एक किलो गाजर ले ली है और उसको उस तरह से कट कर लिया है। एक पैन में एक चम्मच घी डाल दिया है, देसी घी, और इसको देसी घी के साथ हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। और फ्रेंड्स, इतनी जल्दी ये बन जाता है ना, आप इसे मिनटों में बना के खा सकते हैं। और यहाँ पे अब इसमें इलायची पाउडर मैंने इसमें ऐड कर दिया है फ्लेवर के लिए। और अब इसे हमें मीडियम फ्लेम पे एक विसल दिला देनी है। तो यहाँ पे ये अच्छे से गल गई है गाजर। अब मैशर से हमें इसे मैश कर लेना है। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप इस चम्मच का यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से ये मैश हो जाएगा इससे भी। अब यहाँ एक किलो गाजर थी तो यहाँ मैंने एक लीटर ही दूध ले लिया है। दूध में गाजर को अच्छे से हम पका लेंगे और जब तक पकाएँगे जब तक जो है दूध अच्छे से सूख ना जाए और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के जो है हलवा रेडी हो जाता है। आप कभी भी इसे बना के खा सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं कि कद्दूकस करो और इतनी मेहनत करो और बनाओ, तो आप आराम से इसको बना के कभी भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे जो है एक कप के करीब चीनी मैंने इसमें ऐड कर दी है। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग टू टेस्ट इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं। बस अब हमें इसे जब तक पकाना है कि दूध जो है जब तक इसमें सूख ना जाए। आप चाहें तो आप इसमें खोआ भी ऐड कर सकते हैं अगर आप पसंद करते हैं। बाकी अपनी पसंद का कोई भी इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे जो है मैंने चॉप करके बादाम इसमें ऐड कर दिए हैं। तो बस इसको हमें जब तक पकाना है कि दूध अच्छे से इसका ड्राई हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे हल्का हल्का इसमें ड्राई होना शुरू हो गया है और हमारा gajar ka halwa भी बन के एकदम रेडी हो गया है। रेसिपी अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।